Everyone, welcome to my channel. ये देखिए, ये मेरी एक सब्सक्राइबर हैं, तो उन्होंने मुझसे बोला था कि मैम आप अल्फ़ाबेट का लेटर डी और आई उन्होंने बोला है आप बनाकर दिखाइए। तो डी लेटर मैंने आप आज आपको दिखाया है, आई भी मैं बना दूंगी एक दो दिन में वीडियो। तो ये बहुत ही आसानी से हमने इसको बनाया है और बहुत सुंदर ये लगा है। वाइट कलर की जो ऊन है ये बारीक ऊन है और जो ये ये वाली ऊन है तो ये कलर मेरे पास में थोड़ा डार्क है, लेकिन ऊन मोटी है, लेकिन अच्छा बना है। दोनों डिज़ाइन बहुत अच्छे से बने हैं। आप इसको अगर मोटी ऊन में बनाएंगे तो ये और सुंदर लगेगा। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आप मुझे बताएं कि आपको डिज़ाइन कैसा लगा है। और मैं हर दिन एक नया वीडियो डालती हूं जिसमें मेरे सिलाई क्रोशिया के ही डिज़ाइन में बताती हूँ और करीब करीब सभी चीज़ों पे, मतलब कोई भी आइडियाज़ अगर होते हैं तो मैं उन पे वीडियो बनाती हूँ। वीडियो को लाइक आप करते हो और कमेंट भी आप बहुत ही प्यारे प्यारे करते हो, लेकिन सब्सक्राइबर जो मेरे नए सब्सक्राइबर हैं उन्होंने अभी तक मेरी पुरानी वीडियो नहीं देखी हैं। तो काफ़ी वीडियो मैंने डाली हुई हैं, बोल रहे थे कि मैम ये डिज़ाइन बता दो या वो डिज़ाइन बता दो। तो पहले आप मेरे वीडियो देखें और उसके बाद ही नए डिज़ाइन की फरमाइश करें। तो आइए देखते हैं इसको हमने कैसे बनाना है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने यहाँ पर चैन बनानी है। तो चैन भी आप अपने अकॉर्डिंग बनाएंगे, जितना बड़ा आपने alphabet letter को रखना है। तो यहाँ पर मैं चैन बना लेती हूँ। ये देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह चैन मैंने यहाँ पर बनाई है, क्योंकि मेरे पास जो ऊन है ये बारीक ऊन है। तो आप इसको दस भी बना सकते हो, आठ भी बना सकते हो। देखिए, अब हमने यहाँ पर एक दो तीन तीन चैन बनाई है और इस चैन के अंदर हम क्रोशिया डालकर डबल क्रोशिया हम यहाँ पर बनाएंगे। ये देखिए, ऐसे करके हमने बनाना है। एक, देखिए, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, पंद्रह डबल क्रोशिया हमने इसमें बनाया है। अब हम इसको ऐसे घुमा लेते हैं। घुमाने के बाद इस चैन के अंदर हम इसको डालेंगे और यहाँ से हमने स्लिप not इसको छोड़कर इसके अंदर डालेंगे और स्लिप not से हमने इसको यहाँ बंद करना है। तो ये हुआ है एक, फिर एक यहाँ पर आएगा दो, दो और एक तीन। तो आप देखें तीन डबल क्रोशिया हमने यहाँ पर स्लिप not से बंद किया है। अब हम यहाँ चैन बनाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह चैन हमने यहाँ पर बनाई है। और इसको हम ऐसे करके हमने देखना है, क्योंकि आपने ये डी लेटर बनाना है। तो हमने यहाँ पर तीन डबल क्रोशिया, दो डबल क्रोशिया छोड़े हैं, एक दो और एक हमारे पास में चैन है। तो ऐसे ही आपने करके एक दो, तो ऐसे करेंगे हम इधर इस साइड, ये देखिए एक दो तीन, ये हमने यहाँ पर छोड़ दिए हैं। इसके अंदर इस चैन के अंदर हमने क्रोशिया डालना है और इसको हम स्लिप not से यहाँ पर बंद कर देते हैं। फिर हम इसको घुमाएंगे ऐसे करके, यहाँ पर हमने एक चैन बनानी है और इस चैन के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया, देखिए ऐसे करके हम यहाँ से सिंगल क्रोशिया पूरी चैन के अंदर हमने सिंगल क्रोशिया बनाना है। तो ये आप अपने हिसाब से जितना भी इस चैन के अंदर आएगा उसी हिसाब से आपने इसको बनाना है। तो मैंने एक दो तीन चार पाँच छः सात ऐसे करके इसको हमने बनाना है पूरा यहाँ से और यहाँ तक इसको हमने गोलाई में बनानी है। ये देखिए बीस सिंगल क्रोशिया हमने इसके अंदर बनाया है यहाँ तक। अब जो हमारे पास में एक ये सिंगल डबल क्रोशिया बचा हुआ है तो इसके अंदर हम क्रोशिया डालेंगे और स्लिप not से इसको हम यहाँ पर ऐसे करके बंद करेंगे। इसको हमने घुमाना है, एक चैन बनाएंगे और इसको हमने ऐसे करके घुमा लेना है। इस चैन के अंदर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे करके हमने ये राउंड भी कंप्लीट करना है। एक एक सिंगल क्रोशिया हम इसके ऊपर बनाते हुए हमने जाना है।
ये राउंड हमने कंप्लीट कर लिया है। हमारे पास में यहाँ पर दो चैन बची हुई है, तो इस चैन को हम ऐसे लंबा करेंगे यहाँ से और क्रोशिया इसके अंदर से डालेंगे, इसके अंदर से डालकर इसको हम यहाँ इधर ले आएंगे। इसको हमने यहाँ पर अच्छे से टाइट कर देना है और फिर लास्ट वाली चैन के अंदर हम दोनों चैन के अंदर क्रोशिया डालेंगे और स्लिप not से हम इसको यहाँ पर बंद कर देंगे। तो ये बचा हुआ जो हमारी जगह है यहाँ पर, इसको हमने कवर करना है। यहाँ पर हम एक चैन बनाएंगे और इसको हमने फिर ऐसे करके घुमा देना है। इसको हम घुमाने के बाद ये देखिए कुछ इसका डिज़ाइन इस तरह से आ जाएगा। यहाँ पर हमारे पास अब कोई चैन नहीं बची है, ये किनारे पे हम आ गए हैं। इसको हमने इसके अंदर ऐसे करके लेना है और स्लिप not हम यहाँ पर बनाएंगे। ऐसे करके हम इसको बंद करेंगे। ये देखिए ऐसे हर एक चैन के अंदर हम क्रोशिया डालेंगे और उसको इस चैन के साथ में ऐसे करके बॉर्डर बनाते हुए हमने इसको कंप्लीट करना है। ये देखिए यहाँ से हम हर एक चैन के अंदर हमने इसको डालना है क्रोशिया को। आप थोड़ा इसको धागे को ऊपर वाले को लूज रखना है आपने, आप इसको थोड़ा लूज रखेंगे। ऐसे करके हमने इसको कंप्लीट करना है। यहाँ पर देखिए हम लास्ट में पहुंच गए हैं। इसको हमने यहाँ ऐसे करके बंद करेंगे और ये हमारे पास में एक चैन बची हुई है यहाँ पर, तो इस चैन को हमने यहाँ क्रोशिया डालेंगे हम, इसके अंदर डालकर हमने स्लिप not से इसको बंद करना है। ये देखिए लेटर बनकर तैयार है, बहुत सुंदर ये बना है और हमने इसको एक ही हाथ में बना दिया है। मतलब हमने इसको एक बार शुरू किया था तो फिर बिल्कुल फिनिश करने के बाद ही हमने इसको धागे को हटाया है यहाँ से। तो बहुत ही अच्छा ये सुंदर सा और बहुत आसानी से हमने इसको बना लिया है। ये देखिए मैंने दो बनाए हैं, एक ये कलर है आपको दिखाने के लिए मैंने इस कलर में बनाया है, वाइट कलर थोड़ा अच्छा साफ नज़र आता है। ये धागा मोटा है तो इस धागे में भी ये ऐसे करके हमने इसको बनाया है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अगर आपने इसमें और डिज़ाइन भी सीखना है, मतलब और alphabet letter आपने सीखना है तो आप मुझे बता सकते हो, मैं आपके लिए बनाऊंगी। तो फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय, thank you.